उत्पत्ती अध्याय चियालिस उत्पत्ती अध्याय चियालिस तब इस्रायल अपना सब कुछ लेकर कूच करके बेर्शेबा को गया और वहाँ अपने पिता इसहा के परमिश्वर को बलिदान चड़ाए तब परमिश्वर ने इस्रायल से रात को दर्शन में कहा हे याकुब, हे याकुब, उसने कहा क्या आग्या उसने कहा मैं परमिश्वर तेरे पिता का परमिश्वर हूँ तू मिश्वर में जाने से मत डर क्योंकि मैं तुझसे वहाँ एक बड़ी जाती बनाऊंगा, मैं तेरे संग-संग मिसर को चलता हूँ, और मैं तुझे वहाँ से फिर निश्चे ले आऊंगा, और युसूप अपना हाथ तेरी आखों पर लगाएगा, तब याकूब बेर्शवा से चला, और इस्राल के पुत अपने पिता याकूब और अपने बालबच्चों और स्त्रियों को उन गाड़ियों पर जो फिरोन ने उनके लिए आने के लिए भेजी थी, चढ़ा कर चल पड़े, और वे अपनी भेडबकरी, गायबैल और कनान देश में अपने इकटा किये हुए सारे धन को लेकर मिसर म आये, और याकूब अपने बेटे-बेटियों, पोते-पोतियों, निदान अपने वंशभर को अपने संग मिसर में ले आया, याकूब के साथ जो इस्राइली अर्थात उसके बेटे, पोते, आधी मिसर में आये, उनके नाम ये है, याकूब का जेठा तो रुबेन था, और रुबेन के पुत्र हनोग, पललु, हेस्त्रोन और कर्मी थे, और शिमुन के पुत्र यमुयल, यामिन, ओहद, याकिन, सोहर और एक कनानि स्त्री से जन्मा हुआ शावल भी था, और लेवी के पुत्र गेर्शोन, कहात और मरारी थे, और यहुदा के एर, ओनान, शेला, पे पेरेश और जिरह नाम पुत्र हुए पर एर और उनान कनान देश में मर गए थे और पेरेश के पुत्र हेस्त्रोन और हमुएल थे और इस्साकार के पुत्र तोला, पुबा, योब और शिम्रोन थे और जबुलून के पुत्र सेरेद, एलोन, यहलेल थे लिया के पुत्र जो याकूब से पदनराम में उत्पन्न हुए थे उनके बेटे-पोते यही थे और इनसे अधीक उसने उसके साथ एक बेटी दिना को भी चन्म दिया यहां तक तो याकूब के सब वंशवाले 33 प्राणी हुए फिर गाद के पुत्र सियोन, हग्य, शुनी, एस्बोन, हेरी, अरोदी और अरेली थे और आशेर के पुत्र इमना, इश्वा, इस्वी और बरिया थे और उनकी बहीन सेरह थी और बरिया के पुत्र हेबेर और मलकियल थे, जिल्पा जिसे लाबान ने अपनी बेटी लिया को दिया था, उसके बेटे पोते आदी यही थे, सो उसके द्वारा याकूब के सोलह प्राणी उत्पन हुए, फिर याकूब की पत्नी राहिल के पुत्र युसूप और बन्यामीन थे, और मिस्र देश में ओन के पोती पेरा की बेटी आसनत से युसूप के ये दो पुत्र उत्पन हुए, अर्थात मनश्य और एप्रेम, और बिन्यामीन के पुत्र बेला, बेकेर, अश्पेल, गेरा, नामान, यही, रोष, मुपिम, हुपिम और आरद थे, और राहिल के पुत्र जो याकूब से उत्प पुत्र थे, उसके ये सब बेटे पोते 14 प्राणी हुए, फिर दान का पुत्र खुशिम था, और नप्ताली के पुत्र यहसेल, गोनी, सेसेर और शिलेम थे, बिल्ला जिसे लाबान ने अपनी बेटी राहिल को दिया, उसके बेटे पोते यही है, उसके द्वारा याकूब के वंश में साथ प्राणी हुए, याकूब के निजवंश के जो प्राणी मिस्र में आए, वे उनकी बहों को छोड़ सब मिलकर 66 प्राणी हुए, और युसुब के पुत्र जो मिस्र में उससे उत्पन्न हुए, वे दो प्राणी थे, इस प्रकार याकूब के घराने के जो मिस्रे में आये, सो सब मिलकर सत्तर हुए, फिर उसने यहुदा को अपने आगे युसुप के पास भेज दिया, कि वह उसको गोशिन का मार्ग दिखाए, और वे गोशिन देश में आये, तब युसुप अपना रत जुत्वा कर, अपने पिता इसरायल से भेट करने के लिए ग गले लिप्टा, और कुछ देर तक उसके गले से लिप्टा हुआ रोता रहा, तब इसरायल ने युसुप से कहा, मैं अब मरने से भी प्रसन हूँ, क्योंकि तुझे जीवित पाया, और तेरा मुह देख लिया, तब युसुप ने अपने भायों से, और अपने पिता के घर जाने के लोग, जो कनान देश में रहते थे, वे मेरे पास आ गए हैं, और वे लोग चरवाहे हैं, क्योंकि वे पशूं को पालते हैं, इसलिए वे अपनी भेडबकरी, गाय बैल और जो कुछ उनका है, सब ले आये हैं, जब विरोन तुझ को बुला के पूछे, कि तुम्ह को पालते हैं, बरन हमारे पुर्खा भी ऐसा ही करते थे, इससे तुम गोश्रिन देश में रहने पाओगे, क्योंकि सब चरवाहों से मिस्ट्री लोग गुणा करते हैं.